उमंग भरे इस चुनावी उत्सव में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ जीतेंदर एहलावत आप देख रहे हैं स्टीटी तहलका का खास कारीकरम चुनावी रण सियासत की इस बिसात पर पत्ते फेटे जा रहे हैं सूबे की तमाम पार्टियां चुन-चुन कर अपने उमीद्वारों को मैदान में उतार रही हैं ताकि सूबे पर फते हासिल किये जासके जहां विभिन सियासी दलों ने परति दोविंदी उमीद्वारों को हराने के लिए जाल बुनना सुरू कर दिया है सब परिवारों को साल के बहत्तर हगार रुपए हों के दैक कान में जासिए वायदे हों या चुनावी एजेंडा एक मजबूत मार के लिए मजबूत सरगार चुनने नारे हों या फिर चुनावी मुद्दे जनतंतर के इस संगराम में फिर एक बार मोधी सरकार हम देंगे न्याए इस तरह के तमाम नारे अलग-अलग राजनेतिक दल के लोग सत्ता को हासिल करने के लिए शुरू कर चुके हैं वहीं अक्षेत्रिय दल राष्ट्य पार्टी को टक कर देने के लिए गठ बंदन की और रुक करने की कसम कश में है जिस सिट पर किशी भी पार्टी विशेश या किशी नेता का स्वम का दबदबा है वहां सैयोगी दल खाली सिट छोड़ कर सियासी जाल में सिकार के आप हसने को लेकर सो फिश्दी आसवस्थ हैं हाला कि तमाम पार्टियां आज कल में अपने उमीदवार मैदान में उतार कर चुनावी संगराम को और गति देने के तेवरों में आगी है अपने अपने इलाके में नेता वे पार्टियों का जहां दबदबा माना जाता रहा वहाँ इस बात का भी भै महसूस किया जाता रहा है कि यदि उनके अपने दुर्गों पर परतिदवंदी किसी सूरत पर फते कर लेते हैं तो आगामी विधान सबाद चुनाओ को जीतने में खासी मसक्कित करनी पड़ेगी हरियाना की दस की दस सिटो पर अब निगा इस बात पर है कि किस पार्टी से कोन उमीदवार फाइनल होगा ताकि मुकाबले में उतार चड़ाओ का जनता अनुमान लगास के बैरहाल अभी तक किसी भी पार्टी ने अपने दस के दस उमीदवार नहीं उतारे हैं जहां जिस पार्टी के नेता का दबदवा है वहां परतिदवन्दी पार्टियां दबदवे वाले उमीदवार को किस तरह से कमजोर किया जास्के उसके लिए जोर अजमाईस का खेल सुरू कर चुके हैं बैरहाल तमाम पार्टियों ने अपने अपने उमिद्वारों की लिस्ट लगभग लगभग फाइनल कर दी है लिहाजा चुनावी स्क्रीन पर धीरे धीरे तस्वीरे साफ होती नजराने लगी है सियासी दल या उमिद्वार जनता की कसोटी पर कितना खरा उतर पाएगा वह 23 मौई को ही जनता के सामने आ जाएगा इसी चुनावी रण के इस कार्यकरम में आज इतना ही आगे फिर नहीं रोचक तथों के साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए नमस्कार